2025 साल आने में अब ज़्यादा टाइम रह नहीं गया है और आपको पता ही है 2025 में डब्ल्यू डब्ल्यू में क्या बड़े बड़े बम फटने वाले हैं और उसके ग्लिम्स में आपको अभी से देना शुरू कर चुका हूं और अभी दोबारा भी देता हूं कि रॉयल रंबल जो 2025 में होने वाली है, एक फरवरी जो कि डेट होगी इस बार, उसके लिए अभी ऑड्स में सबसे ज़्यादा चांस इस समय जिस सुपरस्टार के जीतने का है वो कोई और नहीं बल्कि जिस सुपरस्टार का 2025 साल पूरा होने वाला, मैं बात कर रहा हूँ mister hustle loyalty respect John Cena की। ऑड्स में सबसे ऊपर, मतलब सबसे हाई चांसेस इस समय जॉन सीना के हैं रॉयल रंबल जीतने के। और मैं आपको ये भी बताता हूं कि जब भी हम ऑड्स की बात करते हैं, इतने टाइम से जो 6-7 सालों से मैं कंसिस्टेंटली देख रहा हूं, सबसे एक्यूरेट मतलब परसेंटेज के हिसाब से अगर किसी शो के ऑड्स होते हैं तो वो रॉयल रंबल ही है। बाकी लिस्ट में CM Punk, the Rock, Roman Reigns और गुंथर, सेथ रॉलिंस, जे उसो, ये सारे नाम भी है, लेकिन इसके टॉप पे जॉन सीना को देख के बहुत सही सा लगा, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता इस बार ये जॉन सीना गिवर वाली उसके साथ आया एटीट्यूड के साथ कि अब मैं डब्ल्यू डब्ल्यू में ये करने आया हूँ, पासिंग the torch, वो सब नहीं चाहिए भाई। आखिरी साल तुम हो, आखिरी के एक महीने में कर लेना, लेकिन शुरू के टाइम में तो हमको जो पूरा तुम्हारा दबदबा है वही चाहिए। और welcome है आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। आज पता नहीं थोड़ा अच्छा सा लग रहा है तो शायद आपको एनर्जी थोड़ी ज़रूरत से ज़्यादा दिख सकती है। और भाई आज मेरे पास आपको बताने के लिए बहुत देर तक ऐसी बात है ना कि ये तो आपको ऐसी फील दे देगा कि यार आज तो ना रॉ है ना स्मैकडाउन है, लेकिन फील वैसी आ रही है क्योंकि इतने इतना सारा मसाला आया है रोमन रेंस के रिसेंट इंटरव्यू से, जो कि उन्होंने एसआई मीडिया के साथ दिया। और भाई यहाँ पे इंटरव्यूअर ने क्या खतरनाक सवाल पूछे, मतलब बिल्कुल वही ऐसा लग रहा है कि जो हमारी दिल की बात है सीधा वही पूछ ली। और सवाल बहुत सारे थे और उसके आंसर भी रोमन रेंस ने ऐसे घुमा फिरा के नहीं दिए। जैसे उनसे पूछा कि भैया तुम्हारा जो रेसलमेनिया का मैच है वो चेंज हुआ, उसको तुम किस तरीके से देखते हो? भाई क्या स्वैग वाला रोमन रेंस ने इसका आंसर दिया। कहते हैं मैं तो एक हॉट चिक हूं जिसके साथ हर कोई बाहर जाना चाहता है, समझ रहे हो कि मेरे को तो मेन इवेंट में होना ही था तो मुझे क्या फर्क पड़ता है, तो मेरा जो काम है वो मैंने किया। और तुम्हारा जो रोमन रेंस और रॉक वाला मैच नहीं हो पाया, इसके ऊपर रोमन रेंस का क्या कहना था? तो रोमन रेंस कहते हैं यार देखो मैं इसको डिसअपॉइंट हुआ इस तरीके से नहीं देखता, जो काम था सामने वो किया, और बस उन्होंने कहा कि मैं तो अपने स्पॉट पे था, जो चीज़ सामने आई मैंने वो डिलीवर कर दी। लेकिन रोमन रेंस और रॉक के मैच को करने में डेफिनेटली रोमन रेंस भी क्लियरली यहाँ पे जो है इंटरेस्टेड दिखा दी। और अब इंटरेस्टेड होने या ना होने से क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि हमको पता है ये मैच तो होना ही होना है, चाहे अगले साल रेसलमेनिया में या फिर थोड़ा रुक के, लेकिन इस मैच को तो डब्ल्यू डब्ल्यू डिलीवर पक्का ही करने वाली है। फिर उनसे नेटफ्लिक्स के बारे में सवाल पूछा, क्योंकि अभी हमारे दिमाग में भी है भाई नेटफ्लिक्स को लेकर रोमन रेंस का स्टेटस क्या है। वैसे तो रिपोर्ट्स काफ़ी हद तक सही हो ही जाती हैं तो उसके ऊपर ही भरोसा कर सकते हैं, लेकिन खुद रोमन रेंस ने बोल दिया कि मैं जो प्रीमियर एपिसोड होगा मंडे नाइट रॉ का ऑन नेटफ्लिक्स वहां पे मौजूद होने वाला हूं। लेकिन अभी उन्होंने चीज़ों को लेकर पूरी क्लैरिटी नहीं दी। कहते हैं अब देखो मैं सब कुछ तो नहीं बता सकता और मेरी जो डेट्स हैं अभी वो भी फाइनल नहीं है कि कौन कौन से रॉ के एपिसोड्स में मैं होऊंगा रोड टू रेसलमेनिया तक। और कहीं ना कहीं ये बोल के उन्होंने ये चीज़ क्लियर कर दी कि रोड टू रेसलमेनिया में मंडे नाइट रॉ में रोमन रेंस की बहुत सारी अपीयरेंसेस होने वाली और साथ में नेटफ्लिक्स वाली डील को भी वो काफी ऐसा हाइप कर रहे थे कि भाई देखो डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए कितना बड़ा मूवमेंट हो गया। अब इसके बाद कुछ पुरानी बातों के ऊपर रोमन रेंस ने अपना टेक या फिर से दिया। मैंने आपको, अगर आप एक्टिव चैटर हो गए चैनल पे तो आपको बताया था कि कैसे कोडी रोड्स ने काफी सारे इंटरव्यूज में बोला कि उनकी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप जब वो जीते थे रेसलमेनिया में तो उनको रोमन रेंस से बात करने का मौका नहीं मिला। तो इसके ऊपर रोमन रेंस का जवाब आता है। अब रोमन कहते हैं भैया कोई जरूरत है क्या कि मैं तेरे साथ पीछे चार घंटे के लिए बात करूं भाई फेस वाली, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे कोई मतलब ही नहीं है, स्पेशली उस चीज के लिए तो मैं उस टाइम पर बिल्कुल भी वेट नहीं करने वाला था। तो ऐसा करके उन्होंने थोड़ा सा अपना जो एटीट्यूड है कोडी रोड्स के लिए वो दिखा दिया। बट यहाँ पे उन्होंने काइंड ऑफ अप्रिशिएट भी किया, जो कि आप उनके वर्ड्स में जिस तरीके से उन्हें खेला है तभी समझ सकते हो। वो कहते हैं Cody is the man, clear उन्होंने बोल दिया भाई कि अभी जो काम कर रहा है वो कोडी कर रहा है, बहुत अच्छे से उसको निभा रहा है। लेकिन साथ में ये भी बोला कि मेरी ब्लड लाइन में एक भी ऐसा बंदा नहीं है जो कि उस चीज़ से खुश है। जे उसो का उन्होंने बात जरूर बोली कि यार जे उसो तो आजकल ऐसा बंदा है जो कि हर किसी के साथ ही दोस्ती यारी कर लेता है, लेकिन हमको दोबारा से पावर चाहिए, हमें दोबारा से वो अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप चाहिए। तो क्लियर रोमन रेंस का गोल है यहाँ पर कि अभी वो ऊला फाला के साथ साथ अपने ओटीसी वाले जो स्पॉट है, जो स्टेटस है, उसके साथ साथ अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के ऊपर भी पूरी तरह से निगाहें रखे हुए हैं। तो उस पॉसिबिलिटी को कभी भी रूल आउट नहीं कर सकते। मे बी बहुत जल्दी क्या पता रोमन रेंस चैंपियन भी बन जाए, जिस भी तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू स्टोरी लाइन को आगे लेके जाने वाली है, लेकिन इच्छा रोमन रेंस की पूरी है। और अब सेथ रॉलिंस के ऊपर भी कुछ रोमन रेंस का कहना था, कहते हैं सेथ रॉलिंस को लेकर तुम्हारा क्या, एक बंदे ने बहुत सही लिखा इसके इसके इस मतलब इस इस रोमन रेंस के इंटरव्यू के बाद कि ये जो सेथ रॉलिंस और रोमन रेंस का रिलेशन है आपस में टॉम एंड जेरी के जैसा है। रोमन रेंस कहते हैं कि भाई उस बंदे के सामने जब भी मैं आऊँ और उसे जब भी मुझे पीटने का, उन्होंने थोड़ी और गंदी लैंग्वेज, गाली वाली <laughs> लैंग्वेज का यूज़ किया, मैं कभी भी वो मौका नहीं छोड़ने वाला। और उसने मुझे सिखाया है कि कैसे लोगों पर भरोसा करते हैं, कैसे भरोसा नहीं करते हैं। तो हमेशा एक चेयर की स्विंग वो मेरे से दूर रहेगा। वो चेयर शॉट जो उन्होंने रेसलमेनिया में मारा था उसके बारे में बात करते हो। तो क्लियरली यहाँ से जो जो टेंशन है ना, टेंशन भी क्या बोलूँ, जो दुश्मनी है रोमन रेंस और सेथ रॉलिंस की, अभी भी वो ऐसे ही चल रही है। तो मतलब ये तो क्लियर ही मान लो भाई कि ना सेथ रॉलिंस रोमन रेंस को पसंद करते हैं, ना रोमन रेंस सेथ रॉलिंस को पसंद करते हैं। इवन ये भी मत मानना कि स्टोरी लाइन में जब जरूरत जब जरूरत पड़ेगी तो ऐसा हो सकता है कि रोमन रेंस और सेथ रॉलिंस आ जाए, आ तो जाएंगे, लेकिन कुछ बहुत बड़ी चीज़ देनी पड़ेगी क्योंकि बहुत ज़्यादा खुंदक में दोनों सुपरस्टार एक दूसरे से। सेथ भी वैसा ही बोलते हैं और रोमन रेंस भी ऐसा बोल रहे हैं। लेकिन अभी जो स्टोरी चल रही है उसके ऊपर तो ऑब्वियसली हमारा ज़्यादा फोकस है कि अभी CM Punk आ गए हैं, Paul Heyman आ गए हैं, तो अब क्या स्टेटस है, तो इसके ऊपर भी रोमन रेंस ने कॉमेंट किया। जब उनसे पूछा यार Paul Heyman को लेके तुम्हारी बात बात नहीं हुई, तुम्हारा रिलेशन कैसा है, बहुत सारे सवाल जब इंटरव्यूअर ने पूछे तो रोमन रेंस ने काफ़ी ट्रांसपेरेंसी से बात करी। कहते हैं यार देखो आजकल मैं, मेरे पास मेरा जेट रहता है तो मैं तो जो है होटल वगैरह में रुकता नहीं हूँ, मैं किसी टाउन में स्टे करता नहीं हूँ, तो Paul Heyman के साथ मुझे ज़्यादा बातचीत करने का मौका मिल नहीं पा रहा। जैसे तुम्हारे सवाल हैं Paul Heyman के लिए वैसे ही मेरे सवाल हैं, तो एक बार अगर मुझे वो मिल जाएंगे तो उसके बाद वो मैं तुमको भी बता दूंगा। तो यानी पूरी क्लैरिटी के साथ रोमन रेंस ने ऐसा एडमिट नहीं किया कि उसका वाइजमैन उसके पास आ चुका है। और ये मुझे बहुत सही लगा कि मतलब सुपर, एक तो यार डब्ल्यू डब्ल्यू में प्रॉब्लम पता है क्या है कि जैसे उसको फेक बोल देते हैं, किस वजह से, क्योंकि जब कोई बंदा मूवी कर रहा है शाहरुख खान, सलमान खान या फिर रॉक, तो वो जब मूवी कर रहा है तो वो अपने कैरेक्टर में है, उसके बाद जब वो प्रेस इवेंट में या फिर उसके रिलीज पर आता है तो वो रियल जैसी पर्सनालिटी है वैसी दिखाता है। अब यहाँ पे भाई डब्ल्यू डब्ल्यू के लोग तो हमेशा ही कैरेक्टर में है, तो वो उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम लेके आ जाता है, लेकिन कैसे उसको बढ़िया से बैलेंस करके रोमन रेंस इंटरव्यू में बात करते हैं उसको बहुत अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि क्लियरली उन्होंने बोला नहीं कि वो बोल सकते हैं भाई पॉल हेमन बढ़िया है, तारीफ उन्होंने करी, लेकिन ऐसे नहीं कि अभी उनका रिलेशन पूरा हंड्रेड परसेंट सही हो गया, वैसी वाइब दी नहीं उन्होंने। और फिर CM Punk के ऊपर कॉमेंट कि भाई ये ब्लड लाइन की जो स्टोरी है इसमें अब क्या है आगे, CM Punk आ चुका है, तो वो कहते हैं यार बहुत बढ़िया लगता है कि जिस तरीके से हम ब्लड लाइन के सारे लोग एक साथ हैं, अपनी फैमिली की बात करते हैं। कहते हैं कुछ तीन बंदे ऐसे भी हैं जो कि फैमिली में नहीं है लेकिन इस ब्लड लाइन का पार्ट है, जैसे पॉल हेमन को तो वो चोजन फैमिली करके ही बोल देते हैं, सैमी ज़ेन को भी कहते हैं कि ऐसे उसने बहुत अच्छे से अपने आप को फिट कर लिया है। लेकिन CM Punk के बारे में वो कहते हैं कि देख के कुछ ऐसा लगा कि जैसे तुम अपनी गेस्ट लिस्ट देख रहे हो और अचानक से क्या देखते हो ये बंदा इसमें कहाँ से आ गया, तो ऐसा करके उन्होंने CM Punk के बारे में बोला है। देखो जबकि CM Punk Roman Reigns का उसकी ब्लड लाइन का ही साथ देने के लिए आया है, लेकिन फिर भी रोमन रेंस कुछ ऐसा बहुत अच्छी फीलिंग रख नहीं रहे CM Punk के बारे में। और ये मैंने आपसे बोला भी था कि भले ये बंदे साथ टीम में है, लेकिन क्योंकि इनके ईगोस डब्ल्यू डब्ल्यू के कैरेक्टर में इनका एटीट्यूड या खुद का जो पर्सनालिटी है वो इतनी स्ट्रांग है कि इन लोगों को सेम जगह पर, वो कहते हैं ना एक म्यान में एक ही बार में एक ही तलवार आ सकती है, तो वही चीज़ हो रही है यहाँ पर CM Punk और रोमन रेंस वाली जो भी सिचुएशन है। तो बहुत चीज़ें रोमन रेंस ने अच्छे से बोली यहाँ पे, मतलब जो था इंटरव्यू में बहुत मस्त माल मसाला लगा भाई मुझे तो, तो आपके साथ तो मैं शेयर करता ही। और भी कुछ बातें जो शायद आपको आगे पता चल जाएंगी, बट यहाँ से काफ़ी कुछ रोमन रेंस ने अपने कैरेक्टर के बारे में भी बता दिया कि कैसे वो ना हील है ना वो फेस हैं, वो सिर्फ ओरिजिनल ट्राइबल चीफ हैं और बस वो ऐसे ही चलेंगे, ऐसी बात करते हैं वो वो पूरी पर्सनैलिटी उनकी इस इंटरव्यू में भी दिखी। वॉर गेम्स मैच कितना धांसू है वो सब आपको पता ही है भाई, इसके ऊपर ही पूरा डेडिकेटेड एपिसोड, क्या स्पॉट होगा, कौन पिन होगा, कैसे स्टोरी चलेगी, सब कुछ भाई वो है ना कि आपको बिल्कुल घुस जाना है इसमें अंदर, बिल्कुल अपने आप को है ना भिगा देना है, तो वो वॉर गेम्स का एपिसोड आपके लिए ही है। लिंक पहले ही डिस्क्रिप्शन का में है Spotify का। और भाई thank you आपके वहाँ पे सपोर्ट के लिए, थोड़ा बहुत रेट वगैरह कर दोगे यार तो और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, लेकिन उसको मिस मत करना भाई, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर कोई सोलो सिकोआ का फैन नहीं है ना तो अब इस सेकंड से वो सोलो सिकोआ का फैन बनने वाला है, इस बात की गारंटी मुझे अभी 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 ले लो आप, क्योंकि अगर आप नहीं पसंद करते सोलो सिकोआ को तो इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा हो ही नहीं सकता आप उन्हें पसंद ना करो। ये लाइव इवेंट से नहीं है, वैसे मंडे नाइट रॉ से है, ये डार्क में मैच हुआ था और यहाँ पे कोडी रोड्स जो टेबल पे है सोलो सिकोआ को पटक के मार रहे हैं। और भाई देखो सोलो सिकोआ क्या कैजुअल, क्या मस्त अपनी ही मस्ती में है, पहले ऐसे हाथ जोड़ रहा फिर कह रहा ऐसे ऐसे अब नहीं करूंगा रुक जा, <laughs> मतलब इतना फनी एक्सप्रेशन सोलो सिकोआ ने दिया। और भाई अब मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पर भी जो अप्रिसिएशन है वो मिलना शुरू हो चुका है सोलो सिकोआ को, क्योंकि बंदे ने भाई इतना काम कर लिया, बहुत सारे लोगों ने उसको सस्ता ट्राइबल चीफ बोला, और वो तो सस्ता ट्राइबल चीफ कॉम्प्लीमेंट है क्योंकि वही तो डब्ल्यू डब्ल्यू दिखाना चाह रही है सोलो सिकोआ को। तो ये सही लग रहा है मुझे, लग रहा है कि मैं थोड़ा बहुत पहले डाउट करता था सोलो सिकोआ के प्रोमो को लेके, मैंने हमेशा सोचा था कि जब पॉल हेमन होगा तो शायद सोलो सिकोआ तब उस तरीके से तगड़ा बनेगा, लेकिन ये ओरिजिनल ट्राइबल चीफ बनने के चक्कर में जो नई साइड दिखी है सोलो सिकोआ की, भाई मैं तो इसको अप्रिशिएट करूंगा यार। और अब इस वीडियो को देखने के बाद उनको पसंद करना शुरू करना तो अब मैंडेटरी सही है यार। देखो आपको पता है बहुत टाइम पहले ही मैं रिकिशी की कोई भी बातें बताना छोड़ चुका हूँ अपने इस चैनल पे, क्योंकि वो काफ़ी सारी ख्याली पुलाव होते हैं, हवाई फायर किए जाते हैं, लेकिन एक लेजिट इंटरेस्टिंग आइडिया है जिसको डब्ल्यू डब्ल्यू पिच कर भी सकती है। तो ये रिकिशी ने कुछ बोला नहीं, बल्कि उनसे सवाल पूछा कि यार वाइजमैन पता नहीं रोमन रेंस के साथ कैसा लग रहा है, तो अगर अपने ही किसी बंदे की जरूरत पड़ेगी रोमन रेंस को तो तुमसे अच्छा वो कौन बंदा हो सकता है, क्योंकि आपको पता है रिकिशी फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार रह चुके हैं, मैनेज करने का भी काम करो। एक तो उनका जो शरीर है, जो पूरा जिस तरीके का सुडौल शरीर है वो बिल्कुल Paul Heyman की तरह लगता है, तो अगर वो आ भी गए तो जो बंदा ज़्यादा डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं देखता वो तो सोचेगा कि अच्छा यही वाइजमैन है, थोड़ा लग रहा है इसने मेकअप वगैरह कर लिया है। तो रिकिशी बोलते हैं कि यार मेरे से हमेशा ये लोग सवाल पूछते तुम कब जा रहे हो क्या जा रहे हो, अभी मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन वी विल सी, ऐसा करके रिकिशी ने बोला। लेजिट अगर रोमन रेंस और Paul Heyman के बीच में धोखेबाजी हो रही है तो भाई एक चीज़ क्लियर है कि अगर रिकिशी को ये लेके आते हैं जो कि ओरिजिनल ब्लड लाइन के ही बंदे हैं, तो फिर ये स्टोरी में अच्छा प्ले आउट कर सकता है। न्यू डे के बीच में मामला कितना ज्यादा गर्म हो गया कोफी किंगस्टन और जेवियर वुड्स के बीच में जो हुआ था मंडे नाइट रॉ में, उसके बाद भाई कोफी किंगस्टन तो एकदम सीरियस में ही गुस्से से हो गए यार। ये बैक स्टेज जा भी रहे, जब वो पार्किंग लॉट से निकल रहे हैं पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, यहाँ पर जब डब्ल्यू डब्ल्यू का कैमरामैन भी उनको फॉलो करता है तो आप देख सकते हो भाई कैसे जो बंदा बहुत ज़्यादा गुस्से और फ्रस्ट्रेशन में है, बिल्कुल जो सामान है उसको भी वो तोड़ते फोड़ते हुए जा रहा है। अगला हफ्ता भाई मंडे नाइट रॉ का बहुत बड़ा होने वाला है। रूमर्स भी हैं कि बिगी भी आपको शो पर दिखने वाले हैं, क्योंकि बिना बिगी के न्यू डे का सेलिब्रेशन हो जाए तो वो थोड़ा अटपटा सा भी लगेगा, लेकिन उससे बड़ी बात है कि ये ब्रेकअप जो है डेफिनेटली ये तो बहुत तगड़ी वाली पॉप लेके आने वाला है ऑब्वियसली अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा कर रही है, लेकिन इंटरेस्टिंग तो है मसाला। मेरे ख्याल से अगली रॉ के मेन इवेंट में तो इसको स्पॉट मिलना ही चाहिए क्योंकि ये डिजर्व करता है। अगर किसी को इस समय अपने लिए दो गुंडों की जरूरत है इस प्लानट पर, तो सबसे बढ़िया जो गुंडों का आपको पेयर मिलेगा वो ये वाला है। ब्रॉन्सन रीड ने फोटो पोस्ट की है अपनी और जेकब फाटू की, और यहाँ पे लिखा है two of America's most wanted. मुझे लग रहा है कि उन्होंने थोड़ा सा जेकब फाटू को रोस्ट भी कर दिया गया, क्योंकि अमेरिका से बाहर वो जा भी नहीं सकते, उनके ऊपर कुछ तो चार्जेस से लगे हुए हैं, पता नहीं ब्रॉन्सन रीड का भी ऐसा कुछ है या फिर नहीं है, जो भी है, लेकिन फोटो तो भाई बहुत बैड ऐस लग रही है। मुझे तो ऐसा लग रहा है ब्रॉन्सन रीड बने ही इस ब्लड लाइन के लिए था, इतना इतना ज्यादा है ना स्मूथ सा उनका ट्रांजिशन था इस ब्लड लाइन में आने का। CM Punk का जो एडिशन हुआ है इस वॉर गेम्स वाले मैच में, वो कोई लास्ट मिनट डिसीजन नहीं है, ये बात कंफर्म हो चुकी है। आपको याद होगा, मैं अगर चैनल पे एक्टिव चैटर हूं, मैंने आपको बहुत टाइम पहले बताया था कि शेड्यूल्ड है CM Punk सर्वाइवर सीरीज के लिए, लेकिन उस टाइम पे मैं भी बोल रहा था भाई कि ये मैच किस तरफ लेके जा रहे हैं, क्योंकि अभी तो ऐसा कुछ समझ में आ नहीं रहा। तो डब्ल्यू डब्ल्यू का बहुत पहले से ही ये प्लान था, ऐसा कुछ नहीं था कि लास्ट मिनट में डब्ल्यू डब्ल्यू को लगा कि चलो Paul Heyman को लेके आते हैं फिर CM Punk आ जाएगा, क्योंकि इस बात को तो मैं मान ही नहीं सकता कि सुबह उठे Paul Heyman मुंह धोया उन्होंने नहाया और कह रहा है कि चलो आज मैं आ जाता हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा ये इसको पहले एडवांस में प्लान कर लेते हैं, क्योंकि Paul Heyman ने खुद बोला था मैं तब आऊँगा जब स्टोरी लाइन का सबसे ज़्यादा सेंस बनेगा। तो ये स्पॉट डब्ल्यू डब्ल्यू ने जानबूझ के ही ऐसा क्रिएट किया हुआ है, ऐसा कोई जरूर। और वो हम कह रहे थे ना पांचवा मेंबर क्यों ही आ रहा है, I think अब उसका सेंस बन रहा है, क्योंकि यहाँ से ये रोमन रेंस, CM Punk और Paul Heyman का भी जो एंगल है उसको शुरू करने वाले हैं। तो भाई वॉर गेम्स मैच तो होगा धांसू। अगेन पॉडकास्ट जाके जरूर सुनना भाई, बहुत सारी भयंकर बातें हैं उसमें, लिंक पहला ही डिस्क्रिप्शन में, एंजॉय करोगे उसको, बस इतना बोलूंगा मैं। यार यहाँ पे कुछ खिचड़ी कहानी बड़ी तगड़ी वाली तो पकती हुई दिख रही है। आपको पता है सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट में कोडी रोड्स अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करेंगे अगेंस्ट केविन ओवंस, और यहाँ पे अभी जो माहौल बना हुआ है वो कुछ इस तरीके का है कि केविन ओवंस के पास अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप आनी चाहिए। देखो सुनना पहले, ऐसा नहीं है कि कुछ भी हवा में बोला जा रहा है, ये चीज इसलिए बोली जा रही है क्योंकि केविन ओवंस का जो इस समय कैरेक्टर है उससे उससे ज़्यादा अभी और सूटेबल कोई मौका केविन ओवंस के लिए हो ही नहीं सकता कि वो अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप जीते, कंसिडरिंग कितना ज़्यादा वो डोमिनेटिंग रहे हैं और कैसे उनके कैरेक्टर के ऊपर भी एक वो धब्बा सा लगेगा, एक बहुत झटका सा लगेगा अगर वो चैंपियनशिप नहीं ले पाते यहाँ पर कोडी रोड्स से। लेकिन देखो अब कोडी रोड्स का जो रेन है वो भी इतना अच्छा नहीं रहा, तो लोग कह रहे हैं भाई अब ये वाला मूव कर दो, क्योंकि केविन ओवंस को कभी कौन सा कोई अपॉर्चुनिटी भी मिली है। लेकिन यहाँ पे कुछ कैच हैं, जैसे ऑब्वियसली जो एक बहुत ऑब्वियस चीज़ लगती है इस मैच में होना वो है रैंडी ओटन का आना, जो कि कॉस्ट करवा देंगे, और कॉस्ट भी क्या करवाएंगे भाई, बहुत उतार देंगे वो केविन ओवंस का। और दूसरी चीज़ ये है कि कोडी रोड्स को एज अनडिस्प्यूटेड चैंपियन डब्ल्यू डब्ल्यू शायद रेसलमेनिया तक लेकर जान, जाना चाहते हैं, क्योंकि वहां पर और बड़े प्लान्स हो सकते हैं। तो यार मैं हमेशा ही हर बार बोलूंगा कि केविन ओवंस का यार मतलब अप्रिशिएट हर कोई करेगा, लेकिन जब कोई चीज़ डिजर्व करने की बात आती है तो फिर यार वहां पे थोड़ा सा मामला ढीला सा पड़ जाता है केविन ओवंस का। शायद इस बार भी कुछ वैसा हो रहा है, बट पर्सनली शायद मेरा दिल कह रहा है कि केविन ओवंस को अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप जीतनी चाहिए, लेकिन दिल कहने से कुछ नहीं होता, डब्ल्यू डब्ल्यू लगता नहीं है कि कुछ ऐसा करेगी। बाकी स्क्रीन पर अभी आपको वॉर गेम्स मैच का पॉडकास्ट एपिसोड दिख रहा होगा, उसे जाके जरूर सुनना। ये वीडियो आपको अच्छी लगी भाई तो इसे लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।